Hello students, welcome back to JK Smart Classes आज हम डिस्स करने जा रहे हैं Find a series solution of differential equations using frobbiness method तो आज हम frobbiness method के बारे में देखेंगे कि frobbiness method हम कैसे निकालेंगे तो क्या क्या step यूज होते हैं उसके बारे में आज हम डिस्स करेंगे तो power series solution के बारे में मैंने आपको बता दिया मैंने previous video में यही बताया कि power solution में क्या क्या उसके step होते हैं तो frobbiness method भी हम ऐसे ही series solution of differential equation के लिए निकालने के लिए यूज करते हैं तो frobbiness method हम वहाँ यूज करते हैं जहां हमारे differential equation काफी complicated होती है और दूसरी बात यह है कि हमें लिखा हुआ होता है पेपर में कि इसको find the series solution of differential equation दी होगी आपको using frobbiness method लिखा होगा तो frobbiness method यहां लिखा होगा तो हमने frobbiness method से ही निकालना है पेपर में ऐसा लिखा आ जाए find the series solution आप आपको equation गिवन हो तो आप power series solution से भी कर सकते हो और frobbiness method से भी कर सकते हो पर मैं यही बताता हूँ simple हो differential equation तो power series यह यूज़ करो और complex हो तो frobbiness method ही यूज़ करो तो frobbiness method देखते हैं तो सबसे पहले क्या क्या step है तो frobbiness method तो frobbiness method के क्या step है वो देखते हैं first step है फिर से वही बात हमें कोई न कोई differential equation गिवन होगी ऐसी कुछ differential equation हमें गिवन होगी तो हम इसको equation 1 मानेंगे first step यह है हमारा let करेंगे हम कि हमारे y की value क्या है हम let करेंगे कि y हमारा हम power series solution में क्या करते थे लिखते थे a naught x की power 0 plus a1 x की power 1 plus a2 x की power 2 plus a3 x की power 3 plus a4 x की power 4 plus a5 x की power 5 a6 x की power 6 so own ऐसे यह चल जाए यह था हमारा power series solution तो हमने अब करना है probinance probinance method में हमने यहां x की power m साथ में multiply कर देनी है तो हमारा y क्या बनेगा x की power m means यहां 1 है तो यह बन जाएगा इसको ऐसे भी जिखते हैं x की power m यहां a naught आएगा plus a1 x plus a2 x का square plus a3 x की power 3 आएगा plus a4 x की power 4 आएगा a5 x की power 5 आएगा और ऐसी a6 x की power 6 आएगा so on up to infinity तो आगे इसको y क्या बनेगा हमारा y बन जाएगा a naught x की power m इससे multiply करेंगे तो a1 x की power यह क्या है यह है y default 1 तो यह बन जाएगा m plus 1 base same power will be added तो यहां आएगा a2 x की power यह क्या बन जाएगा इसको हम जब इससे multiply करेंगे तो यह m plus 2 बन जाएगा ऐसे a3 x की power यह m plus 3 बन जाएगा ऐसे a4 x की power m plus 4 बन जाएगा ऐसे हमारा a5 x की power यह बन जाएगा m plus 5 बन जाएगा ऐसे a6 x की power m plus 6 बन जाएगा तो ये ऐसे ही चलता रहेगा तो इतना ही हमने छोड़ देना इसको तो आगे हमने इसका क्या करना है हमें चाहिए y- तो आगे हम क्या करेंगे इसका differentiation करेंगे differentiation with respect to क्या करेंगे x equation 2 का equation 1 हमने इसको मानना है और equation 2 हमने इसको मानना है तो इसका करेंगे तो जो हमें आएगा वो हमारा बन जाएगा Y- ठीक है तो Y- हमारा बन जाएगा तो Y- हमारा क्या बनेगा M आगे आजएगा तो ये बनेगा M आगे आजएगा A-NOT X की पावर A कम हो जाएगी प्लस यहाँ M प्लस 1 आगे आजएगा तो यहाँ लिखेंगे A-1 X की पावर A कम होगी तो यहाँ M आजएगा ऐसे ही यहाँ पर M प्लस 2 आजएगा और X की पावर साफ में A-2 और X की पावर क्या आएगी X की पावर A कम हो जाएगी तो यह क्या बन जाएगी X की पावर बन जाएगी M प्लस 1 ऐसे ही मारा M प्लस 3 आ रहेगा और यहां आएगा A3 और X की पावर क्या बन जाएगी M प्लस 2 ऐसे ही मारा M प्लस 4 आ रहेगा और यहां A 4 आ रहेगा और X की पावर M प्लस त्री बन जाएगी एक पाउर ऐसे सो हों जे चलता रहेगा तो आगे इसका क्या करना है हमने डवल डेरिवेटिव तो अगें कर देंगे differentiation with respect to x करेंगे ठीक है इसका करेंगे अब तो y double dash हम इसका कर रहेते हैं y dash निकाल देते जिसको हम dy upon dx बोलते हैं आगे हम डवल डेरिवेटिव निकालेंगे जिसको हम y double dash बोलते हैं यह निकालेंगे हम ऐसे इसका डेरिवेटिव कर तो इसकी value जेतने step पर है 4 step में क्या करेंगे इसकी substitute कर देंगे put the value आगे हम क्या करेंगे put the value of put the value of हम क्या करेंगे y y dash y double dash in equation जो हमारी equation given है equation 1 उसमें हम substitute कर देंगे और बाद में हमने क्या करना है find करना है फिर से in a2 a1 a3 a4 a5 जहां तक लोगे आप a6 तो उसको find out करने के लिए हम compare करेंगे compare coefficient of तो हम वहाँ power देखेंगे कि मारी x की power m minus 2 तो आ रही है तो उसको compare करेंगे फिर हम इसको compare करेंगे x की power m minus 1 वाले component है उसको compare करेंगे फिर हम x की power m से compare करेंगे फिर हम x की power m plus 1 से compare करेंगे फिर हम x की power m plus 2 से करेंगे ऐसी जो जो हमें power मिरती जाएगी उसको हम compare कर लेंगे उसको coefficient compare कर लेंगे तो इतना सब करने से हमारी value a0 a1 a0 की value 5.00 हो जाएगी तो उसकी value हम क्या करेंगे put तो हमारा last step है put the value of जो हमने a1 a2 a3 a4 and a5 तो हम इसको क्या करेंगे in equation 1 2 में equation 2 हमने जो let की है उसमें substitute कर देंगे equation 2 क्या थी हमारी वो थी हमारी ऐसे थी तो वहां हम equation 2 में इसकी value जो है equation 2 में substitute कर देंगे तो हमारी जो series बनेगी वो ही हमारी जो given differential equation होगी उसका वो solution होगा मेरे कहाँ से आपको पता चल गया होगा थोड़ा सा idea होगा हो गया होगा कि हम कैसे इसको solve करेंगे तो मैं इसकी next problem ही resource करने जा रहा हूँ यह 10 marks का sure है question paper में आएगा ही आएगा 10 का भी आ सकता है 2 question आएगे तो 20 का भी बन सकता है पर 10 का marks का ही यह आता है आप power solution आएगा जाँ फिर provenance method आएगा तो प्रीज आप कर लेना तो आप mathematics में पास हो जाओगी तो अच्छी लगी वीडियो तो share जरूर कीजिए जहाँ से ज़ाद अपने अपने दोस्तों को इस channel के बारे में बताईए कि यह एक smart way से learning है तो मैं आपको वही question करवा रहा हूँ जो paper के लिए important है आपके exam के लिए important है तो thank you, thanks a lot thanks for listening bye bye next video में हम मिलते हैं इसकी problem misses करेंगे next video में bye bye